हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair core Java programming के इस सर्टिफिकेशन कोर्स में, जहां पर हम आज देखने वाले हैं implementation of exception handling. Concept अभी हमने समझा किस तरीके से एक्सेप्शन को मैनेज करना है, try catch throw का क्या मतलब है, इसके अलावा throw throws में क्या डिफरेंस है, finally block क्या होता है, और compile time exception, run time exception, checked exception, unchecked exception, इन सारे कॉन्सेप्ट को मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया है। तो चलिए एक बार पूरा इंप्लीमेंटेशन यहां पर हम देखते हैं कि किस तरीके से हम एक्सेप्शंस को मैनेज करेंगे Java में। तो यहां पर मैं सिंपली एक क्लास बनाता हूं which is test exception के नाम से, जिसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से हम Java में एक्सेप्शंस को मैनेज करते हैं, राइट। तो यहां पर मैंने क्लास बनाई है which is test exception dot Java, ठीक है, और इस क्लास को हमने डिफाइन किया है। तो पहले हम इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। This is class test exception, okay, और इस क्लास में हमारे पास है public static void main method, ठीक है, स्ट्रिंग args, okay. अब यहां पर आप देखिए सिंपल सा एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूं कि अगर मान लीजिए मैं दो नंबर यूजर से एंटर करता हूं, जैसे हमने बात की थी कि अर्थमेटिक एक्सेप्शन किस तरीके से आएंगे, ओके। तो यहां पर हमने क्या किया, एक सिंपल स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया है, ठीक है। First will import the package called import java dot util dot star, okay, और यहां पर हमने स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट डिक्लेयर किया, scanner scan equal to new scanner, ठीक है, and this is system dot in, okay. ये मैंने स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट डिफाइन किया हुआ है, ओके। और ये दो वैल्यू हम यूजर से रीड करते हैं, तो हमने मैसेज क्या दिया, system dot out dot println enter two number. अब ये दो नंबर हमें किसमें रीड करना है, ए में और बी में। तो सिंपली हमने क्या लिख दिया, स्कैन डॉट नेक्स्ट इंट, जो कि हमारा पहला नंबर होगा, और फिर बी में हमने सेकंड नंबर स्कैन किया है, b equal to scan dot next int and this is c equal to a divide by b. और इसके बाद देखिए, अगर मैं एक्सेप्शन को मैनेज नहीं करता हूं तो क्या होगा, पहले अपन ये देखते हैं। हमने बात की थी कि अगर आप एक्सेप्शन मैनेज नहीं करेंगे तो Java का डिफॉल्ट हैंडलर उसको हैंडल करेगा, और ना। इस एक एग्जाम्पल से आप समझिए, और आप देखिए यहां पर हम, मैं आपको केवल एक कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर रहा हूं, हमने क्लासरूम में भी बात की और ऐसे मल्टीपल एग्जाम्पल जहां पर single try, multiple catch, multiple try, multiple catch को कब यूज करना है, राइट। आप हमारा जो placement ready course TechVidvan पे देखेंगे, वहां पर आपको इस पूरे टॉपिक के quizzes, assignment, interview questions, each and everything, वहां पर आपको पूरा कंप्लीट पैकेज मिलेगा, राइट। तो एक बार उस कोर्स को जब आप देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, ट्रिकी क्वेश्चंस क्या होते हैं Exception Handling को लेके, ओके। यहां पर आप देखिए, अब मैं सपोज इसी के ठीक नीचे लिख देता हूं c equal to a into b, फिर मैंने लिख दिया c equal to a plus b, फिर मैंने लिख दिया c equal to a minus b. तो अब होना ये चाहिए यहाँ पे, ठीक है, मैंने पहले डिवाइड किया है, लेकिन आप देखिए यदि मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूं और सपोज करिए मैं पहली बार दो नंबर देता हूं, सपोज 50 और second number is 2, I will get everything 2500, 52, 48, मतलब मुझे प्रॉपर रिजल्ट मिला है। लेकिन अगर सेकंड टाइम पे मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूं और अगर मैंने दो नंबर एंटर किए हैं, suppose 50 and second number is 0, and see this one, you will get an exception java dot lang dot arithmetic exception by 0, और इसके बाद का एक भी कोड आपका एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, राइट। क्योंकि यदि आपका एक्सेप्शन Java हैंडल करेगा तो वो जिस लाइन पर एक्सेप्शन आएगा वहीं से प्रोग्राम को टर्मिनेट कर देगा। लेकिन हम क्या चाहते हैं कि अगर एक्सेप्शन आता है तो मुझे उसको मैनेज करना है और उस मैनेज करके मुझे आगे अपने प्रोग्राम के फ्लो को कंटिन्यू रखना है, राइट। तो ये करने के लिए अब हमने क्या किया, इस स्टेटमेंट को और इस स्टेटमेंट को दोनों को कहां पे लिख दिया, try में। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि try वो ब्लॉक है जो एक्सेप्शन को फाइंड आउट करता है, राइट। तो अब अगर इस ब्लॉक में कोई भी एक्सेप्शन आया तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी हमारी। तो हमने क्या किया, अब हमने हमारा हैंडलर यूज कर लिया जो कि हैंडल करेगा अर्थमेटिक एक्सेप्शन, ठीक है। तो यहां पर हमने लिख दिया अर्थमेटिक एक्सेप्शन ई, और इसके अगेंस्ट में हमने फिलहाल यहां पे लिख दिया system dot out dot println suppose division error, है ना। ये मैंने अपना मैसेज दे दिया डिवीजन एरर फिलहाल। Okay, I hope you can understand कि मैं क्या कर रहा हूं यहाँ पे। मैंने अब यदि ये try catch लगा दिया है तो दैट मींस अब अगर इस ब्लॉक में अर्थमेटिक एक्सेप्शन आया तो that would be handled by this catch block, right. तो अब देखिए आप, ओके, तो अब मैं इस प्रोग्राम को रन करके देखता हूं। लेट्स सी, अब अगर मैंने इसको रन किया तो अब इसका मतलब ये है कि अगर एक्सेप्शन आता है, मान लीजिए मैंने दिया 50 एंड 0, तो आप देखिए क्या मैसेज आया, डिवीजन एरर, लेकिन प्रोग्राम आगे कंटिन्यू हुआ है। उसने सब्ट्रैक्शन को भी चलाया, उसने एडिशन को भी चलाया, उसने मल्टीप्लीकेशन को भी चलाया, राइट। तो आपको रिजल्ट ठीक है 0 50 50 मिल रहा है, बट प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन पूरा कंप्लीटली एंड तक हुआ है। And this is how to manage the exception. और जैसे मैंने आपको कहा था कि हर एक्सेप्शन की पेरेंट क्लास एक्सेप्शन ही होती है, तो यहां पर अगर मैंने एक्सेप्शन ई लिख दिया तो दैट मींस अब ये किसी भी तरीके की एक्सेप्शन क्लास को हैंडल कर लेगा, राइट। तो एक्सेप्शन ई लिखने के बाद भी आउटपुट में मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। मतलब अगर एक्सेप्शन आता है तो बाकायदा मेरा प्रोग्राम एक्सेप्शन शो करेगा, लेकिन इट इज नॉट नेसेसरी कि प्रोग्राम में एक्सेप्शन आएगा ही। आप देखिए if there is no exception तो कोई catch ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि how to manage exception in Java. ये मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि आप एक बार हमारे प्रीमियम कोर्स को देखेंगे, वहां पर मैंने हर एक टॉपिक के एक्सेप्शंस को मैनेज किया, like number format exception, array index out of bound exception, null pointer exception, arithmetic exception के एग्जांपल्स आप देखेंगे, इनके इंटरव्यू क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं वो आप देखेंगे, राइट। लेकिन यहां पर अभी हमने केवल बात की एक सिंगल try और सिंगल catch के बारे में, राइट। लेकिन अब आप देखिए यहाँ पे अगर बाय चांस यहां पर आप ये चाहते हैं कि मुझे कंपलसरी एक स्टेटमेंट के लिए भी कोड लिखना, तो वो मैं कैसे लिख सकता हूं, finally block में। तो यदि मैंने यहां लिख दिया finally, और finally में अगर आपने लिख दिया system dot out dot println ठीक है, मतलब दो केस में आप देखिए, मैंने try लिखा है, catch लिखा है और finally लिख दिया, और ये मैंने लिख दिया this is finally block. क्योंकि एक्चुअली finally का यूज कब आएगा, जब आप फाइल हैंडलिंग का कोई कोड लिखेंगे जहां पर आपने फाइल को ओपन किया है तो आपको उसको क्लोज भी करना है, जहां पर आप डेटाबेस कनेक्शन ओपन करेंगे तो उसको, उसको क्लोज भी करेंगे, राइट, जैसा मैंने आपको क्लास में भी बताया था, राइट। अब आप देखिए, अब अगर बाय चांस एक्सेप्शन आता है, ठीक है, बाय चांस मैंने वैल्यू दी है suppose 20 and second value is 0, exception आया, लेकिन उसने बाकायदा मुझे मैसेज दिया है this is finally block. अब वो इसलिए क्योंकि एक्सेप्शन अगर आप मैनेज करेंगे तब भी finally block एग्जीक्यूट होगा। लेकिन आप देखिए अगर मैं catch हटा देता हूं, ठीक है, मैंने catch को रिमूव कर दिया, अब नो डाउट एक्सेप्शन आएगा तो Java का हैंडलर उसको हैंडल करेगा, लेकिन उसके बाद भी आप देखिए उसने this is finally block को प्रिंट किया है, लेकिन remaining code will not going to be execute. ये finally block का सबसे बिगेस्ट एडवांटेज है कि चाहे आप एक्सेप्शन हैंडल करें ना करें, वो finally block को कंपलसरी एग्जीक्यूट करेगा, दैट इज फॉर श्योर. तो आई होप ये try का कॉन्सेप्ट, catch का कॉन्सेप्ट, finally block का यूज क्या है, ये आपको समझ में आया होगा, राइट। अब देखिए ये अभी हमने एक एग्जांपल देखा है, लेकिन ऐसे ही आप array index out of bound exception, string का बताया था मैंने आपको, याद करिए कि सपोज अगर आपके पास कोई स्ट्रिंग है और अगर आप स्ट्रिंग के किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर को प्रिंट करते हैं, लाइक मैंने लिखा string S T R equal to, suppose आपने लिख दिया DataFlair, ठीक है। अब यदि मान लीजिए मैं लिखता हूं system dot out dot println S T R dot char eight, suppose three, अगर मैंने लिख दिया S T R dot char eight three, तो ये मुझे थर्ड कैरेक्टर प्रिंट करके देगा। लेट्स सी, ये देखिए आप, अच्छा एक मिनट, हमने शायद finally को कमेंट नहीं किया है क्योंकि जब try catch हटा दिया तो finally की कोई जरूरत ही नहीं है। तो अभी आपने अगर कैरेट थ्री लिखा है तो you will get third position character. एक मिनट, वेरिएबल, ओके, इन सबको भी कमेंट करना पड़ेगा क्योंकि हमने एक्चुअली सारा कोड ही कमेंट कर दिया है। लेट्स सी, ये देखिए आप, क्या मिला आपको ए। लेकिन यहां पर अगर मान लीजिए मैं थ्री की जगह लिख देता हूं ट्वेंटी, तो अब ट्वेंटी तो कैरेक्टर ही नहीं है, बताया था मैंने आपको। और देखिए क्या एक्सेप्शन मिलेगा आपको, string index out of bound exception. तो यदि आप किसी स्ट्रिंग को भी उसके इंडेक्स से बाहर एक्सेस करेंगे, you will get such type of exception. तो आई होप ये एक्सेप्शन का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया है, लेकिन इसके डिटेल डिस्कशन के लिए आप एक बार प्लेसमेंट रेडी कोर्स को जब देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना डिटेल में इस टॉपिक में इंटरव्यू के क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, और बातें तो चलती रहेंगी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।